saman kam saman vetan मुद्दा बिहार और बिहार के शिक्षकों के लिए बहुत बड़ा मुद्दा। अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर भी इसकी चर्चा हो रही है कि भारत में समान काम के बदले समान वेतन मुद्दे पर क्या फैसला आता है। saman kam saman vetan मुद्दे के एक केस में बड़ा फैसला आया। सुप्रीम कोर्ट से ही फैसला आया कि समान काम के बदले समान वेतन मिलना चाहिए। ये फैसला बिहार के शिक्षकों द्वारा किए गए केस का नहीं, ये फैसला पंजाब और हरियाणा के कर्मचारियों द्वारा किए गए केस में आया है। ये फैसला पंजाब और हरियाणा के कर्मचारियों द्वारा किए केस में ये कहते हुए आया है कि समान काम के बदले समान वेतन मिलना कर्मचारियों का अधिकार है। इसकी सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में हुई और दो जजों की पीठ ने इस केस की सुनवाई की और अंततः ये फैसला दिया कि समान काम के बदले समान वेतन मिलना जायज़ है। वो दो न्यायाधीश हैं जिन्होंने इस केस की सुनवाई की है। उनके नाम हैं जे एस खेहर और ए एस बोबड़े। ये दो न्यायाधीश हैं जिनकी पीठ ने सुनवाई की और ये फैसला दिया कि समान काम के बदले समान वेतन मिलना कर्मचारियों का अधिकार और हक है। इस फैसले पर विश्लेषण हम आपको दे रहे हैं। वो खबर भी हम आपको दिखाएंगे जो अखबार में छपी है और उस खबर को पढ़कर भी आपको सुनाएंगे, जिससे आप समझ पाएंगे कि saman kam saman vetan के मुद्दे पर कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा। ये वो खबर है, saman kam saman vetan का फैसला आया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, कृत्रिम मानक निर्धारित कर कर्मचारियों के बीच अंतर करना गलत। ये सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी है saman kam saman vetan मुद्दे पर। आइए आपको पढ़कर सुनाते हैं कि इसमें आगे सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कल्याणकारी राज्यों में समान काम के लिए समान वेतन मिलना ही चाहिए। समान कार्य के लिए समान वेतन के सिद्धांत पर मुहर लगाते हुए शीर्ष अदालत ने कहा कि अस्थायी कामगार भी अस्थायी की तरह मेहनताना पाने के हकदार हैं। कृत्रिम मानक निर्धारित कर दोनों के बीच अंतर करना गलत है। पीठ ने कहा कि कामगारों को उनकी उचित मेहनताना तो मिलना ही चाहिए। जस्टिस जे एस खेहर और जस्टिस एस ए बोबड़े की पीठ ने कहा कि कोई कर्मचारी दूसरे कर्मचारी के समान काम या ज़िम्मेदारी निभाता है तो उसे दूसरे कर्मचारी से कम मेहनताना नहीं दिया जा सकता। कल्याणकारी राज्य में तो इस तरह का भेदभाव नहीं किया जा सकता। कोई व्यक्ति स्वेच्छा से कम वेतन पर काम नहीं करता, बल्कि उसे ऐसा करने के लिए मजबूर किया जाता है। समान कार्य के लिए समान वेतन न देना उस व्यक्ति का शोषण है। ये थे टिप्पणी सुप्रीम कोर्ट की saman kam saman vetan मुद्दे पर। और इससे बिहार के जो शिक्षकों ने saman kam saman vetan मुद्दे पर केस किया है, उनके फैसले का भी एक झलक आप इसमें देख सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कृत्रिम मानक निर्धारित कर कर्मचारियों के बीच अंतर करना गलत। ये टिप्पणी सुप्रीम कोर्ट की है। पीठ ने अपने फैसले में यह भी कहा कि भारत ने आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकार से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय घोषणा पत्र 1966 पर हस्ताक्षर कर रखा है। इसमें समान कार्य के लिए समान वेतन देने की बात कही गई है। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट के एक फैसले में बदलाव करते हुए यह टिप्पणी की है। हाई कोर्ट ने अस्थायी कर्मचारियों को अस्थायी कर्मचारियों को मिलने वाला लाभ देने से इनकार किया था, जिसको आज सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश से बदल दिया है। अब समान काम के बदले समान वेतन देना पंजाब और हरियाणा के कर्मचारियों का हक हो गया है। अब उन्हें ये मिलेगा। अब हम कह सकते हैं कि बिहार के शिक्षकों द्वारा किए गए समान काम के बदले समान वेतन का फैसला भी ऐसे ही जल्द आएगा, क्योंकि फैसला रिजर्व है, पर जल्द फैसला होने की उम्मीद है। Siksha sudhar rojgar आंदोलन हर कदम आपके साथ, बने रहिए हमारे साथ।